My dear friends, मेरी प्यारे दोस्तों, आशा करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। अभी अभी कोरोना की वजह से काफ़ी लोग की मौत हो चुकी है। अभी फिर से नया शुरू होता है एक वार्ड डिप्रेशंस। Depression की वजह से आप लोग को पता है कि हमारे बॉलीवुड एक्टर सुशांत सिंह राजपूत का भी डेथ हो गया। क्या है Depression? क्या सच में Depression हमारी जैसे काफ़ी लोग का जानलेवा हो सकता है? ओके, तो ये जो Depression का जो वार्ड होता है वो बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। क्यों एक लोग Depression होता है? आशा करता हूँ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करो, कमेंट करो एंड सब्सक्राइब माय चैनल। तो Depression का वर्ड का मीनिंग अगर मैं बताऊँ तो मैं एक कहानी सुनाने वाला हूँ आपको। एक गांव था, एक गांव में एक पिता और एक पुत्र रहते थे। उन आ, कुछ दिन के बाद उनके जो माता थे वो गुजर गए। तो पिता क्या पिता क्या किए ना, बेटे को पालन पोषण करता थे। जब बेटा बड़ा हो गया तभी वो क्या किया, किसी वजह के कारण से वो Depression में चला गया। ओके, तो उसके जो पिता थे उन्होंने सोचे कि अरे मैं उनार बच्चा अगर Depression में गया है तो मैं क्या करूं, क्योंकि उनको डर था कि उनके जो बेटा है वो किसी सुसाइड वगैरह नहीं करे। तो इसलिए उन्होंने क्या किया, उनको पुत्र को यानी कि बेटे को सबक सिखाने के लिए एक उपाय ढूंढ लिया। वो उपाय क्या था? तो पहले दादाजी जो उनके दादाजी थे, दादाजी ने क्या किया, उनके बेटे को एक घड़ी दिए थे। तो वही घड़ी को इसने क्या किया, जो फादर ने क्या किया ना, बेटे को वो घड़ी दे दिए। बोले कि बेटा पास भी जो दुकान है घड़ी का जो रिपेयरिंग सेंटर है उसको जाके पूछो कि घड़ी वो कितने रेट में लेगा, अगर हम घड़ी भेज देंगे तो कितने रेट में लेगा। तो बेटा क्या चला गया, जाके पूछा रिपेयरिंग सेंटर के जो थे सर वगैरह थे उनको जाके पूछा कि ये घड़ी को हम लोग को भेजना है तो कितना है। तो उन्होंने बोला कि हम लोग एक घड़ी फाइव हंड्रेड रुपीज़ में लेंगे। तो बेटा ने क्या किया, वो घड़ी लेकर चला एक और एक रसीद भी लाया कि कितने रुपये इसने बोला। तो पापा को आके दे दिए। पापा ने क्या किया, वो रसीद को बोला एक वाल के वाल पे चिपका दिए कि पाँच सौ रुपया इतने डेट पे रिपेयरिंग सेंटर बोला वही घड़ी का रेट।
तो दूसरे दिन ने क्या किया, पिता वही घड़ी को बोला कि आप वो ले जाओ, जो पास भी, भी जो हमारी अलग ये जो दुकान है वहाँ पे भी, वो जो जहाँ पे हम लोग का डब्बा वगैरह जाता है, जो कि हमारे इसे पूछो जाके यहाँ पे पूछ, तो बेटा ने क्या किया, जाके बोला कि हम लोग को एक घड़ी भेज देना है तो आप कितने रुपए में लेंगे? तो उन्होंने बोला कि हमको सौ रुपये में लेंगे। तो वो भी एक रसीद लेकर लाया बेटे ने। तो वहाँ वो भी क्या सेकेंड डे पे था, डेट मेंशन करके पिता ने बोला तो ये वाला हो गया फाइव हंड्रेड, ये वाला हो गया वन हंड्रेड। तो तीसरे दिन पिता ने वही घड़ी को एक म्यूजियम पास भी म्यूजियम में भेज दिए बेटे को कि जाओ म्यूजियम में जाओ, पूछो म्यूजियम में इतना कितना पैसा है। आप लोग को जानते हैं म्यूजियम क्या कहते हैं, पुराने चीज़ को अच्छी तरीके से रखते हैं। तो बेटे ने क्या किया, वही घड़ी को लेकर गया पास भी म्यूजियम को। म्यूजियम वाले क्या किए ना, सारे उनके जो ग्रुप होते हैं उनके साथ बातचीत किए। बातचीत करने के बाद उन्होंने बोला एक घड़ी को हम लोग पाँच लाख में लेंगे। तो वो भी रसीद लेकर आया बेटा ने। बेटा रसीद को दे दिया कि पिता को कि बेटा देखो ये हुआ फाइव हंड्रेड, यह आपके हुआ हंड्रेड, ये है पाँच लाख। अभी इसमें ये तीनों दिन मैंने आपको घड़ी लेकर वहाँ से वहाँ से जाने के लिए बोला, आपने क्या सीखा? बेटे ने बोला मैंने कुछ नहीं सीखा। पिता ने बोला इसी वजह से मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि आपके जहाँ पे आपका वैल्यू है वहाँ पे जाओ। आपका जहाँ पे आपको सही नहीं लगा कि आपका वैल्यू का कोई नहीं है तो यहाँ पे मत जाओ। जा अगर वैल्यू जहाँ पे नहीं होता है आप वहाँ पे जाते हो कि हाँ वहाँ वही लोग से आप मिलते हो तो आपको क्या होता है, depression आता है। अगर आपको लगा कि हाँ मैं depression में हूँ तो आप वहाँ छोड़ दो, स्थान या ये व्यक्ति को छोड़ दो। जिसमें जो व्यक्ति का स्थान आपका वैल्यू लाता है वही स्थान और व्यक्ति व्यक्ति के पास जाओ। ओके, व्यक्ति के पास जाने के बाद आपको क्या कहते हैं, माइंड को क्या करना है, एक्टिवेट करना है। एक्टिवेट करने के बाद देखोगे ये जो depression का जो चीज़ है वो हमारे दिमाग क्या दिमाग से बाहर हो जाएगा। अगर ऐसे कहानी आप चाहते हो कि मेरे मैं बोलूँ या ऐसे ऐसे, अगर ये वाला कहानी आपको अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करो, लाइक एंड कमेंट करो। Okay, thank you, thank you all of you.